Uday India, Uday India.
भारतीय राशि चक्र में बारह राशियां होती हैं और इस राशि चक्र की आखिरी राशि यानी बारहवीं राशि मीन है। इसके प्रतीक के रूप में एक दूसरे की पूंछ की तरफ मुख किए हुए दो मछलियां होती हैं। मीन राशि का स्वामी गुरु होता है। मीन राशि का असर पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के आखिरी से लेके आखिरी चौथे चरण, उत्तरा भाद्रपद के सभी चार और रेवती के सभी चार चरणों पर होता है। मीन राशि का भविष्य साल 2023 में कैसा रहेगा ये बता रहे हैं प्रसिद्ध ज्योतिषी और प्रकांड विद्वान श्री एस गणेश जी।
मीन राशि मीन राशि वालों के लिए ये समय सामान्य है, यानी आप 50% के एवरेज में हैं।
जी।
आपके लिए उतना ही अच्छा है जितना बुरा है। बुरा तो नहीं बोलना चाहिए, कष्टदायक रहेगा। तो आपको ये परीक्षा का समय समझ लीजिए और आपने इसमें सही करके सही आगे बढ़ना है। एक चीज जरूर है, जैसे ही साल शुरू हो रहा है, आप ही के राशि में गुरु बैठे हुए हैं और गुरु विशेष नहीं माने जाते जिस राशि पे बैठे हुए हैं और जिसको दृष्ट करें वो अच्छा होता है।
जी।
तो इस प्रकार अगर देखा जाए तो आपके लिए ये जो लेडी लक जिसे बोलते हैं ना, वो थोड़ी महँगी है, आपके लिए महँगी है।
पत्नी, जी। हम्म।
तो इसलिए आपको उन्हें अपनी ओर आकर्षित करने के लिए बहुत जद्दोजहद करना पड़ेगा।
हम्म।
फाइनेंशियली आपका टाइम अगस्त में ही अच्छा होता है। अगस्त में एक अच्छा है, एक नवंबर में अच्छा है, ये दो ही फाइनेंशियल में आपको अच्छा है। हेल्थ के हेल्थ में देखा जाए तो आपको फैट संबंधी ये प्रॉब्लम्स आ जाएंगे।
जी। हम्म।
फैट हिंदी में इसको
वसा, वसा, चर्बी। हम्म।
हाँ, चर्बी संबंधी है, आपको इसमें इश्यूज आएंगे और आपको इससे और आंख संबंधी ये प्रॉब्लम भी आपको आएंगे, तो इनसे आपको थोड़ा सतर्क रहना हो गया।
मोटापा। हम्म। हम्म। हम्म।
पर्यटन के इसमें अगर आप कहीं घूमने इसमें जा, उल्लास में जाते हो तो ये सब आप अगर मई जून के बाद रखें, मई के भी बाद रखेंगे तो आपके लिए अच्छा है। उसके पहले इसका अ, ऐसे कहीं घूमने मत जाना, आपके लिए ज्यादा ठीक नहीं है।
हम्म।
और फैमिली इश्यू अगर देखा जाए, आपके घर में शुभता जरूर आएगी। जिनके घर में शादियां हो रही थी या आपके कोई रिलेटिव हैं जिनकी शादी होनी है, वो सब आपके लिए अच्छा लाए। इसके कारण आपको एक नए माहौल को हर बार देखने का मिलेगा, जिससे आपको खुशियां बरकरार रहेंगी। आपके अंदर की एनर्जी लेवल वो उससे उठी रहेगी। जो बच्चे पढ़ रहे हैं, ये साल आपके लिए अप्रैल के बाद ही अच्छा है।
हम्म।
और जिन्होंने भी आईएएस का एग्जाम देना है, सीए का एग्जाम देना है, या ऐसे कोई चीज जो बाहर जाने के लिए एग्जाम, कैट, मैट, ये इन सब को अक्टूबर से देने से आपके लिए अच्छा रहेगा।
हम्म। जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, जी।
Uday India, Uday India.